हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम samakalan का एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो यूपी बोर्ड में 2010 और 2011 में पूछा जा चुका है और 2017 में भी पूछा गया था सात या आठ नंबर का। ओके, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग में आता है। ठीक, क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, integration एक्स की पावर थ्री अपॉन एक्स की power four plus x square plus one d x. यदि आप इस क्वेश्चन को साधारण समझ रहे हैं तो आपकी गलती है। ओके, क्योंकि इस सवाल में अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं। ओके, आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए हम सबसे पहले इसको क्या करेंगे, इसको हम इस प्रकार लिख लेंगे, integration x square into x d x upon x square का whole square plus x square plus one. Okay, अब हम यहाँ पर करेंगे, मान लेंगे, लेट कर लेंगे, लेट एक्स स्क्वायर बराबर टी। ओके, जैसे ही आप इसका अवकलन करोगे एक्स के सापेक्ष तो आपको मिल जाएगा एक्स डी एक्स बराबर d t by two. Okay, हमने क्या किया यहाँ पर, हमने एक्स स्क्वायर बराबर टी मान लिया और उसका अवकलन कर दिया तो आपको इतना मिल जाएगा। देखिए आपका सवाल क्या था, integration. हम देखिए एक्स स्क्वायर बराबर कितना रखेंगे, ऊपर टी रखेंगे। ओके, और नीचे क्या करेंगे, इसी प्रकार यहाँ पर भी रखेंगे तो टी स्क्वायर हो जाएगा नीचे टी प्लस वन और x d x, x d x बराबर कितना मिल चुका हमको, डी टी बाई टू, तो d d t by two लिख दिया हमने। ठीक, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, जो हमारा दो कांस्टेंट है इसको हम बाहर निकाल लेंगे, तो एक बटे दो integration t upon t square plus t plus one d t. Okay, अब देखिए हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम इसको पूर्ण वर्ग बनाएंगे। ओके, परफेक्ट स्क्वायर उसको हम बनाएंगे। तो हम क्या करेंगे, देखिए एक बटे दो t upon t square plus t plus one. Okay, लेकिन हम क्या करेंगे, टी इसका हम पूर्ण वर्ग बनाना है तो हम क्या करेंगे, इसमें टी का गुणांक, टी का गुणांक यहाँ पर कितना है वन, इसका आधा करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे। स्क्वायर करने पर हमको मिल जाएगा वन अपॉन फोर और माइनस वन अपॉन फोर, यानी कि इसको हमको पूर्ण वर्ग बनाने के लिए एक बटे चार जोड़ना होगा और एक बटे चार घटाना होगा। ठीक, तो एक बटे दो t upon t square plus t plus one plus one upon four minus one upon four. इसको हम पूर्ण वर्ग बना रहे हैं इसलिए हमने यहाँ पर एक बटे चार जोड़ा, एक बटे चार घटाया। ठीक, डी टी एक बटे दो integration टी अपॉन, देखिए दोस्तों यहाँ पर टी और t square t plus one by four, ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा t plus one by two का होल स्क्वायर। आपके पास क्या बचा है, वन और माइनस वन बाई फोर बचा है। जैसे ही आपका इसका एलसीएम लोगे तो आपको मिल जाएगा चार एकम चार और एक जाएगा तीन बटे चार। ठीक, डी टी। ओके, एक बटे दो integration t upon t plus one by two का होल स्क्वायर, और दोस्तों हम इसको लिख सकते हैं under root three upon two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना हम इसको इस प्रकार। हमने तीन अपॉन चार को under root three upon two का होल स्क्वायर लिख दिया, ठीक। देखिए अब यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो आपको नीचे क्या दिया है ब्रैकेट में t plus one by two दिया है और ऊपर सिर्फ टी दिया है। तो हम इसमें क्या करेंगे, हम इसको इस प्रकार बनाएंगे कि हमारा हमारा कोई फार्मूला बन जाए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर एक बटे दो जोड़ेंगे और एक बटे दो घटाएंगे। ओके, ऐसा हम किस लिए कर रहे हैं, क्योंकि हमको फार्मूला बनाना है, ठीक। तो अब इसको हम अलग अलग integration करेंगे। तो देखिए क्या लिखेंगे हम, एक बटे दो integration t plus one by two upon t plus one by two का whole square plus root three by two का whole square d t. Okay, और माइनस एक बटे चार integration one upon t plus one by two का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर डी टी। फिर से समझिए, देखिए हमने क्या किया यहाँ पर, जो इसका इसमें हमने अलग अलग डिवाइड कर दिया और अलग अलग इसका integration कर दिया हमने यहाँ पर, ठीक। इसका हमने अलग अलग इसमें डिवाइड कर दिया, इसमें भी कर दिया और इसका अलग अलग हमने integration कर दिया, ठीक। देखिए दोस्तों हमने इसको अलग अलग कर लिया और इसका अलग अलग integration कर दिया है। अब यहाँ पर आप इसका साम अब इसका आप आसानी से samakalan कर सकते हो। इसका तो आप साम इसका तो आप आसानी से कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर अभी आप, आप आसानी से नहीं कर सकते हो। तो हम इसको देखिए क्या करेंगे, इसको हम मान लेंगे, माना माना u बराबर t plus one by two का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर। ओके, इसको आप इंटीग्रेट करोगे, इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो d u upon d t बराबर आपको मिल जाएगा two t plus one by two. Okay, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हो कि हमको चाहिए t plus one by two चाहिए। ओके, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से डी यू बाई टू और टी को हम यहाँ पर भेज देंगे, तो t plus one by two d t. Okay, अब आप देख सकते हो ऊपर क्या है हमको एक बटे दो, और हमने देखिए यहाँ पर इसको हमने क्या मान लिया है, यू मान लिया, तो यहाँ पर हम यू रख देंगे और t plus one by two, t plus one by two d t बराबर हमको क्या मिल गया है, d u by two. Okay, और दोस्तों आपको बराबर जो आपको फार्मूला चल रहा था, क्या चल रहा था, माइनस एक बटे चार। इसका आप फार्मूला खोलोगे दोस्तों कितना हो जाएगा, यहाँ पर हम ब्रैकेट लगा लेंगे एक, जी आपका फार्मूला है integration one upon x square plus a square का। जी आपका फार्मूला क्या है दोस्तों, मैं आपको लिख के बता देता हूँ, integration one upon x square plus a square d x बराबर फार्मूला होता है वन अपॉन ए Tan inverse x upon a. Okay, जी आपका फार्मूला है integration one upon x square plus a, यानी कि one upon a tan inverse x upon a. तो हम यहाँ पर हम फार्मूला लगाएंगे तो कितना हो जाएगा वन अपॉन ए, यानी कि one upon root three upon two into tan inverse x upon a, यानी कि t plus one by two upon root three upon two. यहाँ पर हम एक ब्रैकेट दे देंगे। ओके, इसको हम साफ कर देंगे। अब देखिए इसका आप integration करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, एक बटे टू इंटू टू। ओके, और इसका integration करोगे तो आपको मिल जाएगा लॉग यू। ओके, माइनस एक बटे चार, और इसको हम ऊपर ले जाएंगे टू अपॉन रूट थ्री, क्योंकि ये हमारा टू क्या है ऊपर जाएगा, इंटू टेन इनवर्स, यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे तो two t plus one upon root three. Okay, यहाँ पर हमने एलसीएम लिया तो टू टी प्लस वन और टू से टू हमारा कट जाएगा, ठीक। तो आपके पास आ जाएगा माइनस एक बटे four bracket two upon root three into tan inverse two t plus one upon root three. Okay, यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पर इसका आपस में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, टू इंटू टू फोर, और यहाँ से हम फोर कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर, यहाँ पर बचेगा लॉग यू बचेगा और minus two upon root three. Okay, tan inverse two t plus one upon root three. अब आपको क्या करना है, जो आपने u बराबर माना था और t बराबर माना था, यहाँ पर आपको इसका मान रख देना है, ठीक। तो देखिए हम यहाँ पर क्या रख देंगे, one upon four log u बराबर हमने क्या माना था दोस्तों, t square plus t plus one. Okay, और देखिए हमने यहाँ पर u बराबर कितना रखा है, t square plus t plus one. आप कहोगे कि आपने तो t बराबर, अब आप कहोगे तो आपने, अब आप कहोगे कि आपने u बराबर माना था t प्लस वन का whole square plus root three upon two का होल स्क्वायर, लेकिन आपने रख दिया, लेकिन आपने रखा कितना है t square plus t plus one. ऐसा क्यों? ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि हम आप यहाँ पर देखिए, हमने यहाँ पर जब यहाँ पर इसका पूर्ण वर्ग बनाया था तो हमको कितना मिला था, इतना मिल गया था। ओके, वही तो हमने u बराबर माना था। ओके, इसलिए हमने यहाँ पर इतना रख दिया, ठीक। Minus two upon root three tan inverse two x square plus one upon root three. Okay, हमने यहाँ पर टी का मान रख दिया एक्स स्क्वायर जो हमने माना था। ओके, यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा इसका। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ओके, यदि वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.